हेलो, नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा उन लड़कियों और महिलाओं के लिए है जो कि बिना किसी डॉक्टर के सलाह के abortion Kit यानी कि गर्भपात करने वाली दवाओं का इस्तेमाल करती हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में गर्भपात कराने वाली दवा खाने के बाद होने वाले पॉसिबल साइड इफ़ेक्ट यानी कि उसके नुकसान के बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, abortion या फिर गर्भपात न केवल आपको शारीरिक रूप से बल्कि मानसिक रूप से भी तोड़ करके रख देता है। यह एक पीड़ादायक प्रक्रिया है। abortion कराने वाली दवाइयाँ मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है, लेकिन बिना डॉक्टरी सलाह के इसका इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। यह आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है और यह भी हो सकता है कि इसका असर आपके भविष्य में होने वाली प्रेगनेंसी पर भी पड़े। तो आइए अब वीडियो में हम देखते हैं कि abortion कराने वाली दवा खाने के बाद कौन-कौन से पॉसिबल दुष्प्रभाव देखने को मिलते हैं। दोस्तों, पहला जो इसका साइड इफेक्ट देखने को मिलता है वो महिलाओं में इसका इस्तेमाल करने के बाद अधिक मात्रा में ब्लीडिंग देखने को मिलती है। दोस्तों, गर्भपात कराने वाली दवाइयाँ आपके शरीर में बन रहे प्रेगनेंसी हार्मोन यानी कि प्रोजेस्टेरॉन के उत्पादन को बंद कर देती हैं, जिसके कारण गर्भाशय में पल रहा भ्रूण गर्भाशय से अलग होकर के बाहर आने लगता है। इस दौरान गर्भाशय में होने वाला संकुचन ब्लीडिंग को बढ़ा देता है। यह ब्लीडिंग आपके पीरियड के दौरान होने वाली ब्लीडिंग की मात्रा से ज़्यादा हो सकता है। ये ब्लीडिंग आपको कुछ दिनों से लेकर के एक महीनों तक हो सकता है। दोस्तों, abortion Kit की गोलियां खाने से महिलाओं के पेट में तेज दर्द और ऐंठन उठता है। यह कुछ इसी तरीके से होता है जैसे नॉर्मल पीरियड में होता है, लेकिन इसका दर्द बहुत ही तेज होता है। इसके इस्तेमाल से महिलाओं के शरीर में खून के साथ साथ और भी पदार्थ बाहर निकलते रहते हैं, इसलिए पेट के हिस्सों में, पैरों में और शरीर के कई हिस्सों में ऐंठन की शिकायत देखने को मिलती है। दोस्तों, जो महिलाएं या लड़कियां abortion Kit का इस्तेमाल करती हैं उनमें लगातार जी मिचलाने और उल्टी की शिकायत देखने को मिलती है। कभी-कभी पेट में अत्यधिक मरोड़ के कारण दस्त की भी शिकायत देखने को मिलती है। दोस्तों, जो इसका अगला साइड इफेक्ट है वो है abortion Kit खाने के बाद महिलाओं में सिर दर्द और चक्कर जैसी शिकायत बनी रहती है। दोस्तों, गोली लेने के बाद अक्सर चक्कर आते रहते हैं। ये कंडीशन कुछ घंटों तक बने रह सकते हैं, लेकिन अगर हालात ज़्यादा खराब हो तो आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। चक्कर के साथ साथ कभी-कभी सर दर्द और बुखार की भी शिकायत देखने को मिलती है। दोस्तों, abortion Kit लेने के बाद जो सबसे महत्वपूर्ण बात ध्यान में रखना होता है वो है कि abortion पूरी तरीके से हुआ कि नहीं। दोस्तों, कुछ मामलों में ऐसा होता है कि गोली लेने के बाद भी उसका असर प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता है और भ्रूण बाहर नहीं निकल पाता। ऐसे हालात में सर्जरी भी करानी पड़ सकती है। दोस्तों, वीडियो के लास्ट में एक सुझाव है कि अगर कोई महिला एनीमिक है यानी कि उसमें खून की कमी है तो आप abortion कराने वाली गोलियां बिल्कुल भी यूज ना करें, इससे आपको ये सब कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी जानकारी abortion Kit उपयोग करने के बाद होने वाली side effects या फिर पॉसिबल संभावनाओं के बारे में। जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।